Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel सरकारी भरत Friends, आज के सेशन में हम पॉलिटी के एक और टॉपिक के बारे में डिस्कुस करेंगे तो हमारी क्लास चल लही थी भारत के संविधान पर यानि कि हम इंडियन पॉलिटी को पढ़ रहे थे हम जो भी बना रहे हैं वो आपको NCRT वेजट बना रहे हैं यानि कि NCRT को कवर करती हुए आपकी ग्लास यहां पर लाए जा रहे हैं आज के इस टॉपिक में हम पढ़ने वाले हैं भारत की प्रधान मंत्री मंत्री परशद एवं मंत्री मंदल के वारे में हैं इससे महत्पूर्ण जितने भी अनुच्छेद होंगे उन सभी अनुच्छेदों को पढ़ा जाएगा इन से रिलेटर जो भी फैक्ट हैं उन महत्पूर्ण फैक्ट को देखेंगे मंत्री परशद और मंत्री मंदल में आकरकार अंतर क्या होता है उसको भी हम डिसकस करने वाले हैं तो उमीद है आपको आज का सेसन अच्छा लगेगा ही क्योंकि हम आपको टाइग्राम से और बीच बीच में आपको ट्रिक्स भी बताते जाएंगे तो टॉपिक को बेसिक से समझाएंगे और अंत तक अपनी इस क्लास को ले जाएंगे अगर आप लोग वन मेंट यदि आप लोग तयारी कर रहे हैं किसी भी एक्जाम के चाहें SSC की तयारी कर रहे हों रेलवे की तयारी कर रहे हों या और अधर कमटेटिब लिवल एक्जा काम की तैयारी कर रहे हूं अगर आप टीचर वनना चाते हैं पोलिस कॉंस्टेवल वनना चाते हैं अगर आपके पेपर में पॉलिटी की आती है तो आपके पेपर में यहां से question बनने की संभावना पूरत है तो notebook उठा लीजिएगा और notes अपने बना लीजिएगा इस video को कम से कम दो बार देखेएगा आपको सब कुछ यहीं याद हो जाएगा तो चले friends start करते हैं आज के सेसन को सबसे पहले बात करते हैं भारत में संसदिय बिवस्ता की भारत में यद संसदिय बिवस्ता की बात करें भारत में यद संसदिय बिवस्ता की बात करें तो संसद तीन चीजों से मिलकर बनी होती है संसद किस किस से मिलकर बनी होती है तो संसद में सबसे पहले लोकसवा होती है फिर इसमें राज्यसवा होती है और राष्टपती महोदया होते हैं तो संसत का निर्माण कैसे होता है संसत का निर्माण लोकसवा राज्यसवा और राष्टपती के मिलने से संसत का निर्माण होता है भारत में संसदी असासन विवस्ता अपनाई जाती है तो भारत में किस प्रकार की विवस्ता अपनाई जाती है प्रशन पूर सकता है एक्जाम में तो भारत में संसदियस हसन विवस्ता अपनाई जाती है जिसमें राश्टपती की बात करें तो नाम मात्र का प्रमुक कौन होता है राश्टपती जबकि बास्तविक प्रमुक कौन होता है प्रधान मंत्री प्रधान मंत्री राष्ट पती यदि कोई भी कारे करना चाता है तो वो बिना मंत्री परशद की सलाह विना केविनेट के सलाह बिना प्रधान मंत्री की सलाह के नहीं कर सकता तो यानि कि संसदी सासन विवस्ता में हमारी यहां पर भारत में वात के जा जबकि बास्त्विक प्रमुक कौन होता है प्रधान मंत्री होता है बारत में राष्टपती के वलनांद मात्र का मुकिया होता है और बास्त्विक सक्तियां किसके पास होती है मंत्री परशद के साथ मिलकर प्रधान मंत्री के पास होती है और प्रधान मंत्री ही सरकार चलाने क कारे करते हैं मंत्री परशद और मंत्री मंदल में अंथर क्या होता है सबसे पहले इसी बात को समझेए मंत्री परशद को हम बोलते हैं council of ministers क्या बोलते हैं council of ministers इसके तीन पार्ट होते हैं mainly पहला पार्ट होता है इसमें cabinet मंत्री प्लस परदान मंत्री जिसको हम मंत्री मंदल के नाम से जानते हैं तो मंत्री परशद के कितने भाग होते हैं मुख्यता मुख्यता तीन भाग होते हैं पहली होती है कैबिनेट मंत्री प्लस परधान मंत्री जिससे हम मंत्री मंदल का निर्माड होता है दूसरा होता है राज्य मंत्री राज्य मंत्री भी दो प्रकार की होते ह एक राज्य मंत्री होता है एक राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रवार होता है अभी डिसकस करेंगे स्वतंत्र प्रवार क्या होता है इसके बाद तीसरे होते हैं उपमंत्री क्या होते हैं उपमंत्री तो जो मंत्री परशद है वो राज्य मंत्री उपमंत्री कैविनिट मंत्रिय के मिलने से मंत्री पर्षद का निर्माड होता है यानि कि मंत्री पर्षद में सदस्यों की संक्या अधिक होती है जबकि मंद्री मंडल में सदस्यों की संक्या कम होती है कैविनिट मंत्री सरकार के प्रमुक मंत्राले जैसे रच्छा मंत्राले पित्त मंत्राले ग्रह मंत्राले आद की प्रमुक होते हैं और यह अपने विवाग संब्धी निर्णे स्वैम लेते हैं यानि कि कैविनेट को एक बला ओदा दिया जाता है राज्य मंतरी कैविनेट के सहायक होते हैं जो कैविनेट मंतरी होते हैं उनके सहायक मंतरी कौन होते हैं राज्य मंतरी होते हैं स्वतं राज्य मंत्रियों को उनके प्रशासनिक, राजनेतिक और संसधिय कारे में सहायता के लिए न्युक्त किया जाता है तो उपमंत्रियों को क्या? कैविनेट और राज्यमंत्रियों को उनके पिशासनिक, राजनैतिक और संसदिकारी की सायता के लिए न्युक्त किया जाता है तो भारत की बात करें, तो भारत में मंत्री परशद सबसे बड़ी होती है, जिसमें सदस्टों की अधिक संक्या होती है, जिसमें केविनिट मंत्री, प्रधान मंत्री, राज्य मंत्री और उपमंत्री होते हैं, केविनिट मंत्री प्लस प्रधान मंत्री को जोड़ा जाए, त स्वयम से नणा ले सकते हैं किसी वी विवाक से संबंदित उसी प्रकार से सोतंत प्रवार से राज्य मंत्री भी नणा ले सकते हैं जबकि ओप मंत्री कैबिनेट मंत्री और राज्य मंत्रियों की परशासनिक राजनितिक और संसद्य कारे में सहायता के लिए न्युक्त किया जाते हैं इसके बाद बात करते हैं प्रधान मंत्री और मंत्री परशद के बारे में तो समझते हैं प्रधान मंत्री और मंत्री परशद के बारे में आर्टिकल 74 की ओर चलते हैं अनुच्छिद 74 की त्रोप राष्टपती की सला के लिए एक मंत्री परशद होगा जिसका प्रधान मंत्री के पास तो राष्टपती वही कारे करेगा जो मंत्री परषद और प्रधान मंत्री उसको सला देंगे तो राष्टपती के सला के लिए एक मंत्री परषद होगा जिसका मुखिया कौन होता है प्रधान मंत्री होता है अनुच्छत 75 में लिखा है प्रधान मंत की सलहा पर करेगा एक एनवेवा सम्मेदानिक संसोदन दो हजार तीन में होता है और इस अनुच्छिद में यह बात कही गई कि मंत्री परसद में मंत्रियों की कुल संक्या प्रधान मंत्री और सामिल को सामिल करके लोग सबाके कुल सदस्यों के 15% से अधिक नहीं हो सकती यान मंत्री को बनाती है जाए सिर्फ और सिर्फ 15% मंत्री ही क्या बनेंगे कैविनेट मिनिस्टर्स बनते हैं ठिक तो पहली बात तो यह रही दूसरी बात क्या है यहाँ पर अगर हम दिल्ली के case में बात की जाए तो जैसे राची विधान सवा है दिल्ली तो विधान सवा में क्योंकि union territory भी है और विधान सवा भी है तो दिल्ली की विधान सवा में 10 प्रसत से अधिक मंत्री नहीं रह सकते जिसमें मुख्य मंत्री को भी सामिल किया जाता है तो यहाँ एक अपबात की तोर पर आप दिख सकते हैं क्योंकि एजाम में यहाँ से कोशन बन जाता है नेक्स्ट है अनुच्छित 75-2 आर्टिकल 75-2 में क्या है प्रधान मंत्री और सभी मंत्री राष्ट पती के प्रशाद पर्यंद दूरिंग दे प्लेजर आप दे प्रेसिडेंट तक कारे करेंगे यानिके आर्टिकल 75-2 के तहट प्रधान मंत्री और सभी मंत्री क्या करेंगे राष्ट पती के परशाद पर्यन during the pleasure of the president थग कारे करेंगे परधान मंत्री एवं मंत्री परशाद अनुच्य 75.3 में है मंत्री परशाद सामुही करूप से लोगसवा के प्रत उत्तरदाई है इसी प्रकार आपने देखा होगा लोगसवा में जब कोई प्रश्ण पीछा आता है तो उसका उत्तर देना ही होता है और क्योंकि सामुही करूप से मंत्री परशाद लोगसवा के प्रत उत्तरदाई होती है व्यक्तिकत रूप से राष्ट पती के प्रत उत्तरदाई होता है तो प्रधान आपसे प्रशन पूछेगा, मंत्री पर्शद किसके प्रती सामुएक रूप से उत्तरदाई है तो उत्तर होगा लोगसबा, जबके व्यक्तिकत रूप से किसके राष्टपती के प्रती उत्तरदाई है, आर्टिकल 75.4 में क्या है? पद ग्रहन से पूर प्रधान मंत्री सहित प्रतेक मंत्री को राष्ट पती सामने पद और गोपनियता की सपत लेनी होती है यानि के प्रधान मंत्री या मंत्री अगर गोपनियता की सपत लेना चाहते हैं तो किस अनुच्छित के तहत आर्टिकल 75-4 के तहत ले सकते हैं प्रधान मंत्री और मंत्री परशद के बारे में कुछ महत पूर अनुच्छितों को और समझ लेते हैं अनुच्छ 75, 5 में क्या लिखा है, मंत्री परसद का सदश्य बनने के लिए वैधानिक दरश्टी से यहाँ आवश्यक है कि ब्यक्ति संसत के किसी सदन का सदश्य हो, यानि कि यदि कोई ब्यक्ति केविनेट मिनिस्टर बनना चाता है, राज्य मंत्री बनना चाता है, या उप लोकसवा से या राज्य सवा से 6 महीने के अंदर संसस सदश्यता ग्रहन करना अनिवार है, नहीं तो उसे अपना पद छोड़ना होगा, अनुच्छ 78 के अनुसार देखें, तो प्रधान मंत्री का यहाँ करता ब्योगा कि वह देश के प्रशासनिक एवं बिधाई मामलों त इसके बाद कुछ महत पूर्ण तथ्यों से सम्मंदित जानकारी प्राप्त करते हैं क्योंकि पेपर में यहाँ से प्रश्न बनने की प्रवल सम्मावना रहती है, तो पहला है प्रधान मंत्री मंत्रियों को त्याग पत्र देने अत्वा राष्ट पती को उसे बरकास्त करने की सलाहा दे सकता है, यानि कि प्रधान मंत्री क्या है, मंत्रियों को क्या गय सकता है कि भाई आप त्याग पत्र दे दीजिए, अत्वा राष्ट पती को बरकास्त करने की सलावी दे सकता है, प्रधान मंत्री या राष्ट पती स्वयम भी बरकास्त कर सकते हैं प्रधान मंत मंत्री परशद स्वयम ही विगटित हो जाती है तो अन्य मंत्री भी कोई कारें नहीं कर सकते हैं यानि कि जब मंत्री परशद का प्रम कौन होता है प्रदान मंत्री या तो प्रदान मंत्री इत्याग पते दें या उनकी म्रत्ति हो जाए तो ऐसी स्थिति में मंत्री परशद क प्रशद का अध्याच होता है महत्पूर्ण प्रश्ण है यहां से पेपर में बहुत पूछा जाता है और ये क्वेशन आता ही रहता है क्वेशन क्या आता है प्रदान मंत्री किसका अध्याच होता है तो नीतियायोग का भी अध्याच होता है राष्ट्य विकात परशद का वियद्यच होता है राष्टी एकता परशद का वियद्यच होता है अंतराजी परशद और राष्टी जल संसाधन का भी अध्यच होता है कुछ महत्पूर्ण तत्य और हैं जैसे भारत का प्रधान मंतरी बनने के लिए नियूंतम आयू कितनी होनी चाहिए तो भारत का प्रध वर्स होगी लेकिन वह यदि राज्य सवा से बनना चाता है क्योंकि राज्य सवा की सदस्चों की नियुक्ति कम से कम 30 वर्स पर होती है तो उस व्यक्ति के उम्र 35 वर्स होनी चाहिए बैसे सम्विदान में किसी नियूंतम आयू का उलिक नहीं है बस यह दिया गया है कि भारत के प्रदान मंत्री को लोकसवा एवं राज्य सवा में किसी एक का सदस्य होना चाहिए ऐसी स्थिति में अगर वह लोकसवा का सदस्य है तो नियूंतम आयू 25 वर्स है प्रदान मंत्री में सबसे बड़ा कारेकाल प्रथम प्रदान मंत्री पंड़ जवाला लहरू का रहा व जिनोंने मात्र 13 दिन तक अपनी सरकार को चलाया था ऐसे प्रदान मंत्री जो कभी भी लोग सवा में उपस्तित नहीं हुए तो इसका सही जवाब है चरण सिंग, चौधरी चरण सिंग विश्वास मत प्राप्त करने में अस्पल होने वाले प्रथम प्रदान मंत्री कम उम्र में प्रदान मंत्री बने बारत के परतम 11 कोंगरेशी प्रदान मंत्री कौन है तो दोस्तो आज के सेसन में हमने पढ़ा प्रदान मंत्रियों से सम्मनित प्रश्णो को यादे आपको आज का सेशन अच्छा लगा है और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलेगा मिलते नेक्स वीडियो में थैंक्यू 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 फॉर वाचिंग दिस वीडियो